हाय, मैं हूं ऋषभ कक्कड़ और आप देख रहे हैं atomicquestpedia. और इस वीडियो के अंदर हम लोग करने वाले हैं दोस्तों अपना एग्जाम्पल नंबर 10.3 सॉल्व। और इस एग्जाम्पल नंबर 10.3 को पहले पढ़ते हैं। Identify all the possible monochloro structural isomers expected to be formed on free radical monochlorination. बेटा फ्री रेडिकल मोनोक्लोरिनेशन आप लोग इस एग्जाम्पल से जस्ट ऊपर NCERT में देखेंगे। यहाँ पे आपको पता लगेगा कि कोई भी एल्केन हो, यहाँ पे जो एल्केन बना हुआ है आपका कुछ इस तरीके से बना हुआ है दोस्तों। ये CH बना दिया है, यहाँ पे दो CH3 group आप लोगों को दिख जाएंगे। तो ये हो गए आप लोगों के दो CH3 group, एक लगा है इस पर CH, एक है आप लोगों का यहाँ पे CH2 और एक है आप लोगों का यहाँ पे CH3। तो इस तरीके से ये आप लोगों का बना हुआ है। और आप लोगों को यहाँ पे क्या करना है, मोनोक्लोरिनेशन करवानी है। और मोनोक्लोरिनेशन आप लोग किस तरीके से करवाते थे, आप लोग Cl2 add करते थे। किसकी प्रेजेंस में Cl2 add करते थे दोस्तों, आप लोग HNU की प्रेजेंस में Cl2 add करते थे। HNU की प्रेजेंस में जब भी आप लोग Cl2 add करेंगे तो आपको ये बात पता होनी चाहिए कि जहाँ पे डिफरेंट आप लोगों का हाइड्रोजन का इन्वायरमेंट है, जिस कार्बन पे हाइड्रोजन का इन्वायरमेंट डिफरेंट है वहाँ पे हाइड्रोजन हटेगा और Cl नज़र आ जाएगा आप लोग को एक। देखिए यहाँ पे ये कार्बन के हाइड्रोजन का इन्वायरमेंट अलग है as compare to this carbon, this carbon और this carbon. यहाँ पे चार डिफरेंट पोजीशंस हैं, ये पोजीशन और ये पोजीशन बिल्कुल सेम है। तो यहाँ पे चार डिफरेंट पोजीशन पे हाइड्रोजन हटके क्लोरीन लग सकता है और वो आप लोगों को यहाँ पे बने नज़र आ रहे होंगे। तो इस तरीके से आप लोग कह सकते हैं कि इसके चार डिफरेंट मोनोक्लोरो प्रोडक्ट्स आप लोगों को बनेंगे। एक बना के कोई भी दिखा देता हूँ, ये आप लोगों को बना के दिखा देता हूँ। और ये कैसे बना हुआ है, कार्बन के साथ एक क्लोरीन लगा हुआ है दोस्तों, फिर ये CH3 लगा हुआ है, फिर आपका ये CH3 लगा हुआ है दोस्तों, फिर यहाँ पे CH2 लगा हुआ है, फिर यहाँ पे CH3 लगा हुआ है। बहुत ध्यान से दोस्तों आप लोग इसको देखिए और ध्यान से देखने पे आपको ये पता लगेगा कि ये जो पोजीशन थी आपकी, इस पोजीशन पे हाइड्रोजन लगा था, इस पोजीशन से हाइड्रोजन हट के क्लोरीन लग चुका है और आप लोगों का ये वन ऑफ the एक प्रोडक्ट हो गया। इसी तरीके से बाकी के तीन भी आएंगे। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। वीडियो को लाइक करना मत भूलना। जय हिंद।